टॉप फाइब्स लैप्टप अंडव 40,000 फो फोटो एडिटिंग तो यार अगर आप फोटो एडिटिंग करते हो जा सीखते हो अगर आपने लाइक फोटो शॉप यूज करना है यागर आपने कोई भी हैवी सॉफ्टो यूज करना है अगर आपको प्रेट चालिस हजार है यह वीडियो मैं आपके लिए करूँ मैं बहुत लोड़िट लैक्टप जो है आपको बताने वालों तो स्टार्ट करते हैं बात करते हैं नंबर फाइब तो यार सबसे पहले में आपको बता देना चाहता हूँ अगर मैं आपको उपर साइसर जो है वो आई थ्री भी सबसे पहले 2020 में बहुत लोग ने इसको पसंद किया पट मैं इसके माइनस पॉइंट की विया आप से बात कर लेता हूँ माइनस पॉइंट की बात करूं आपको 8GB रैम तो मिल जाते हैं लेकिन उसको अप्रइड करने का ऑप्शन नहीं मिलता जो कि सच में एक माइनस कर जाने आप जा सकते हो इसके डिस्प्ले क्वाल्टी बहुं सही इसका ट्रैक पैड बहुं सही है एंड बिल्ट क्वाल्टी वी आपको बहुत अगरी मिल जाती है माइन नोट्बूक फॉर्ण की मैं में स्पैसिविकेशन की बात कर ले तो थोड़ा से डीप लिए आपको को मिल जाती को इंटल यूएच टी ग्राफिक कार भी मिल जाएगा आपको ix3502GB के साथ ग्राफिक कार देखनी को मिल जाएगा उपरे नीचिस्ट्रेंगी बात करें आपको विंटोट्व 10 मिल जाती है बैंटरी की बात को टैनारी बैक पर वाइड कर देता है प्लस आपको 65 वोड का fast charger देखने को मिल जाता है प्राइस की बात करूँ आपको 41,000 के बड़र में MI notebook fording देखने को मिल जाएगा तो यहर में स्पेसिफिकेशन तो मैंने आपको बता दिये MI notebook fording के अब ही मैं आपको यह भी बता देता हूं इसको number 5 पर रखने का सिर्फ यह रीजन है कि आपको 8GB RAM जो अपग्रेड करने का option नहीं मिलता जो कि सच में मानेस पॉइंट आ जाता है तो भी अगर आपने जाना MI notebook fording के आप आप जा सकते हो वैसे laptop देखा जाए पूरा जाता है अगर आपको student हो अगर आप office वर के लिए चाहिए अगर आपने वीडियो एक्टिंग करने है अगर आपने gaming करने है अगर आप मैंने रखिया HP fording को अगर इस laptop की बात करूं सबसे पहले यार मैं बात करता हूं कई बंदे मुझे मैसी करते मुझे HP का laptop चाहिए मुझे Dell का ही laptop चाहिए अगर आप भी उनमें से आते हो आप जा सकते हो HP fording की और अगर इसके specification की बात करूं laptop बहुत अगड़ा यह दो कल्स में देखने को मिलता है लेकिन ब्लैक कलर में मुझे ज्यादा सूट करता है अगर आपने जाना है तो ब्लैक कलर आप भी ट्राइक कर लेना आपको पसंद आने वाला ठीक है इसमें आपको i3 मिलेगा 10th generation के साथ भी मिल जागा आपको 8GB RAM मिल जाते हैं जो कि आप अपग्रेट कर सकते हो 16GB तक जो कि इसका प्लस पॉइंट आ जाता है मैं में स्पैसिफिकेशन की बात करी लेता हूं आप से डीपली बात करी लेते हैं तो डिस्प्ले की बात करूं आपको 14-inch Full HD display मिल जाते हैं जो कि 16 refresh rate के साथ आते हैं आपको इंटिक्राइट ग्राफिक कार में जाते हैं उप्रेणी से इसने की बातों को विंटो टैम मिल जाते हैं प्लस आपको MS Office मिल जाता है 2019 वर्जन बैंटरी की बात करूं आपको 7 hours का बैंटरी बैकप परवाइड कर देता प्राइस की बात करूं इसका प्राइस आपको अपके लिए पोफेक्ट डील हो सकती है। अभी आगए बात करते हैं नंबर 3 की nutrim थी की बात करों लेकिन नंबर 3 की की बात करने से पहले मैं आपको था से रपीड कर देना जाता हूं भाई जो कि आपके लिए बैस्त दिल हो जागी बिकर आपको ग्राफिकार इतना तल्गडरा नी मिलता आपको इंटीक्र ग्राफिक कर मिलता जबस ध्याइक राफिक कर तो मैं आपको टो करने को कहता ही ना ठीक है तो कर लेना तांकि अगर आपने कोई हैवी सॉफ्टर यूज करना होगा वो नॉर्मली स्मूथली चल जाएगा ठीक है अब आगे बात करते हैं नम्बो त्री की नम्बो त्री पर यार मैंने रखिया लिनोवो आडिया पैट स्लिम थ्री आई को अगर इस लैक्टॉप की बात को तो यार इस लैक्टॉप का प्राइज हो जाता है थर्डी फाव थाउजन प्लस बैए अगर आप सब्सक्राइब कर लेक्ट आपको फाव परसंट या टैन परसंट आफ पी देखने को मिल जाता है अगर आप उसको यूज कर लोगे आपका फाव थाजन और भी लेस हो आता हों भी अगर आप आपका बजट सौरी कम है तो इस लैक्टॉप को एक पर आप चैको जरूर करना लिन्योव वो आइडिया पैट स्लेम 3 आई को मैंने लिंक प्रवाइड किया आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जागा अभी बात करते हैं डिस्प्ल इस बात करों को 8GB RAM मिल जाती है अपको 12GB तक कर सकते हैं प्लस आपको 256GB SSD देखने को मिल जाते हैं ग्राफिक आड की बात करूँ आपको इंटीग्रेटीड ग्राफिक आड मिल जाता है प्रेडी सिस्टन की बातों को विंटो टैम मिल जाते हैं प्लस आपको MS Office मिल जागा 2019 बैंटरी की बात करूँ आपको 7 hours का बैंटरी बैकप परवाइड कर देता प्राइस की बात करूँ इसका प्राइस मैंने आपको पहले भी बता दिया 35,000 के बजड़ में आपको 10 जिम्रेशन मिल जाएगा और 45,000 के बजड़ में आपको 11 जिम्रेशन के साथ लिनोवो इनको अगर इस लैपटाप की बात करूँ सबसे पहले यह 2020 मॉडल है एंड आपको स्लिम और 47 दिजाइन देखने को मिल जाते हैं इसके कलर वगरा बहुत ब्यारे आते हैं भी अगर आपको एक स्लिम और 47 चाहिए आपके लिए यह लैपटाप परफेक्ट डील हो सकता है त अगरे आप 16 GB तक कर सकते हो प्लस आपको 256 GB SSD देखने को मिल जाते हैं ग्राफिकार की बात करूँ आपको इंटीग्रेटरिन ग्राफिकार मिल जाते हो प्रेडिस इसने की बातकों को विंटू 10 देखने को मिल जाते हैं प्लस आपको MS Office भी मिल जागा 2019 वोर्ट जन बेंटरी की बात करूं आपको six to seven hours का battery backup provide कर देता है प्राइज की बातों को 42,000 के budget में असूस वीवबुक अल्टरा फिफ्टिंग देखने को मिल जाती है तो यार में स्पेसिफिकेशन में आपको बता दिया असूस वीवबुक अल्टरा फिफ्टिंग के भी इसके स्पेसिफिकेशन प्राइज की बातों को 41,000 के बडर में मिल जागा बट यार आपको स्टालिश डिजाइन है अगर आपको वह चीज मैटर करती है आप इसके और जा सकते हो प्लस अगर आपने पढ़ते हो पढ़ाते हो कुछ भी करते हो कोई हवी सॉफ्टियर यूज करना है आप नॉर्मली का बिदर 45,000 तक हो जाता है आप इस लैक्टाप के और चल जाना अगर आप मतलब 40,000 ही पे कर सकते हो तो असूस वेबुक अल्ट्रा फिफ्टिन आपके लिए बैस दील हो सकते है अगर आप 40,000 भी नहीं पे कर सकते हैं तो 35,000 के बड़न में लिनोवो आईडिया पैट्स 3i आपके लिए पोफेट डील हो सकती है अभी बात करते हैं लाइक एस तर इस पायर 5 की तो डिस्प्ले की बात करूं आपको 14 इंच फॉलेश्टी पर दिस्प्ले मिल जाए जो की आई पैस पैनल डेस्प्ले प्रसेसर की बातों को आई फाइब टैंथन जनेरेशन के साथ म मिल जाते है बैंटरी की बातों को 8 आवस का बैंटरी लाइफ परवाइड कर देखता प्राइस की बातों को 45 तो जिनके बदेड में इस सर इस पायर 5 की यह लैप्टाव मैंने इसलिए रखा भी अगर आप थोड़ा सा भी आक्स्टापी कर सकते हो लैप्टाव पूरा लु सबी के लिए बैस्ट दील हो सकते हैं तो यह अभी मैंने आपको टौफ फाइव लेप्टाव बता दिये जो भी आपके बज़ेड में सेट पैड़ता है आप उस क्यों जा सकते हो पर यह अगर आपको आई थ्री भी देखने को मिलता ना यार वो टैंथ जनेरेशन जाहिए सब्सक्राइब करेंगे तो चागूर करना जाते हो आपके लिए देखना भी चाहिए तभी मैंने सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपने वीडियो के साथ कोई नया टॉपिक लिक राएंगे आपके साथ शियर करेंगे थैंक्यू